चलिए, तो सबसे पहले, बच्चों हम लोग का टॉपिक है, जो पहला टॉपिक स्टार्ट हो रहा, जिसका नाम है, टॉपिक नमर वन डालीए, एंगल मेजर्मेंट टो एंगल Except मेजर्मेंट तो एंगल मेजर्मेंट की शुरुवात होती है एंगल मेजर्मेंट में सबसे पहले जो लोगों को पता था वो था राइट एंगल ये होता है वन राइट एंगल एल शेप में जो आपके पास एंगल बनता है तैस कॉल राइट एंगल तो L-shape में जो है जो angle बना करता है उसे हम right angle बूला करते हैं तो right angle की जानकारी सब के पास में थी अब इस right angle को कई system में तोड़ा गया तो सबसे पहले जो है एक system है उसका नाम है degree system तो degree system ये कहता है कि degree system का मतलब होता है कि one right angle में होते हैं किते degree 90 degree तो in degree system एक right angle याने कि एक सम कोण में किते degrees होते हैं 90 degree मतलब इस right angle के छोटे छोटे फोटे फोटे 90 पार्ट किए गए और हर पार्ट का नाम दे लिया गया उन डिगरी तो इस तरीके से one right angle में कितने degree यहा पे आ गही है तो one right angle पे यहां पे 90 degree आ गई है अब जो यह one degree बची हुई है इस one degree को और जादा छोटे छोटे पार्ट में तोड़ा गया so one degree को और break किया गया तो one degree में 60 छोटे छोटे पार्ट हुए so one degree is called 60 minute minute का symbol होता है इस तरीके से तो 60 minute ना लिख करके आप लिखें 60 और इसके उपर एक डैस लगा दे so this has to be called 60 minute okay and third एक degree को 60 part में आपने तोड़ लिया तो suppose ऐसा समझो कि यह आपके पास one degree थी और one degree को आपने छोटे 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 पार्ट में ब्रेक कर लिया तो यह किते पार्ट हुए 60 parts हुए इसका जो हर पार्ट आया वो बन गया one minute और अब इसके बाद आपने जो one minute है उसको भी आपने छोटे छोटे 60 parts में तोड़ दिया so one minute is equal to 60 second okay so this is called 60 second तो आप इसको यह न समझें कि यह हमारा घड़ी वाला second का काटा है घड़ी वाले second के काटे में बहुत फर्क होता है okay घड़ी वाला second का काटा जो होता है 60 second में 360 degree गोम जाता है okay 60 second में 360 degree मतलब 1 second में उने चैड़ी गोम जाता है तो यह वो second नहीं है यह मिनट नहीं है यह मिनट और यह second बहुत चोटे एंगल होते हैं बहुत ही चोटे एंगल जो microscope में यूज बहुत होते हैं okay हर minute को 60 second में break किया जाता है अब दूसरा system आता है जिसका नाम है radian system और वो SI ने उसको adopt कर लिया है तो SI ने angle को जो है as a supplementary unit सामिल किया तो angle जो हम लोग पढ़ रहे हैं actually हम लोग का angle बन रहा है एक 2D पे so this angle इसका पूरा नाम है plane angle तो यह जो पूरा नाम है इस angle का नाम है plane angle तो यह angle क्या खेलाता है इस angle का पूरा नाम है plane angle तो बच्चों यहाँ पर यह भी जानना होगा कि angle दो टाइप के होते हैं एक होता है angle in 2D और एक होता है angle in 3D तो angle in 2D जो 2D वाला angle होता है उसको हम बोलते है solid angle तो अभी हम केवल plane में angle पढ़ रहे हैं क्योंकि हमारी पढ़ा ही पूरी plane में हो रही है तो ये angle कहला है का plane angle तो SI unit में क्या बोला गया SI unit में angle की unit बताई गई रियन और क्या बोला गया कि one right angle में ये जो होता है बच्छों one right angle इसमें होलते हैं pi by 2 radian so one right angle equal to pi by 2 radian ठीक है न तो अब हम दोनों में relation establish करते हैं radian में और degree में क्या फरक है तो ध्यान से देखिए यहाँ पर degree system में एक right angle में कितने डिगरी थी 90 डिगरी और यहाँ पर एक right angle में कितने radian pi by 2 radian so हम लिख सकते हैं 90 degree equals to pi by 2 radian 90 degree equals to pi by 2 radian हम लिख सकते हैं okay so 92 को multiply कर दीजे so 180 degree equals to pi radian तो बच्चों याद रखेंगे आज तक जो आप 10th class में इसको 90 degree पढ़ते आए हैं 11th class में इसको बोलेंगे pi by 2 radian में और 180 degree जो straight angle आस तक आप पढ़ते आए हैं that is called 180 degree तो 180 degree को आप क्या बोलेंगे pi radian so 180 degree is equals to pi radian तो 180 degree पाई radian होते हैं तो 1 degree में कितने होंगे बच्चों pi upon 180 radian तो एक बहुत अच्छा फॉर्मूला अगर आपको degree को radian में convert करना हो तो pi upon 180 का multiply कर दीजे इसका उल्टा pi radian में कितने डिगरी होते हैं 180 degree so 1 radian में कितने डिगरी होंगे 180 upon pi so 1 radian में कितने डिगरी 180 upon pi तो दो फॉर्मूले नोट कर लेजिए degree को radian में बदलना and radian को degree में बदलना दोनों फॉर्मूले नोट कर लेजिए degree को radian में and radian को degree में इस तरीके से बदला जा सकता है screenshot ले ले बच्चो इस screenshot time to time लेते रहिएगा matter काफी जादा हो जाएगा आज so this is the way how you can convert degree into the radian and radian into the degree बोलो बच्चों समझ में आ गया yes sir yes sir yes done so now question करते हैं बटा कि जैसे आपके पास माल लेजिए बटा 30 degree है 30 degree है 30 degree को radian में बदलना है कैसे बदलेंगे very simple degree को एक degree में pi upon 180 radian होते हैं तो degree को radian में बदलने के लिए just pi upon 180 का multiply कर दो भाईया बन जाएगा so pi upon 180 का multiply कर दिया 30 से किते बार गया 6 बार answer कितना आ गया pi by 6 आपसे बोला गया 45 degree में कितने radian होते हैं so 45 degree multiplied by pi upon 180 ये multiply कर दिया तो कितना आ गया मेरे 45 से कितने बार जाएगा pi by 4 so answer होगा pi by 4 radian तो degree को radian में बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा into multiplied by pi upon 180 ये मुझे कैसे याद रहता है क्योंकि degree तो मुझे हमेशा बनती थी और radian में क्या देखा मैंने pi के दर्शन किये तो pi को उपर कर दो और degree को नीचे कर दो इसके उल्टा radian को degree में convert करना है तो degree में मैंने किसके बारे में सुना है 180 के बारे में तो degree कर दी उपर और radian कर दिया नीचे तो अगर 180 अपॉन pi का multiply करोगो तो radian बदल जाए एक example देखे लेते हैं किसी ने मुझसे कहा कि भाया 5 pi by 12 कितना बोला 5 pi by 12 radian कितने degree होता है ओके तो मैंने का बनता है मुझे मैंने 5 pi by 12 लिखा और multiply कर दिया कितने का 180 अपॉन pi का तो pi से pi हो गया cancel अब 12 से cancel करता हूं मैं 180 को तो 12 से अधि मैं cancel करूंगा तो 12 बंजा 12 और 12 फाइवजा 60 15 बार गया 15 को ने 5 आंसर कितने degree 75 डिग्री ओके screenshot ले लिजिए इस तरीके से डिग्री को radian में radian को डिग्री में convert कर लिए है बहुत easy है radian को डिग्री और डिग्री को डिग्री को डिग्री को डिग्री को डिग्री को डिग्री में convert करने के बाद हम next बात करते है एक्सराइस पे सीधे आते हैं जो हमाई पस बुक है एक्सराइस पे हम सीधे आते हैं ये देखिए कहा गया है पहले question में find the radian measurement to the corresponding degree तो 25 डिग्री को बदलना है तो लिए पाई बनी ठीका multiply कर दो 25 डिग्री जो है radian में convert हो गई कोई बड़ी बात नहीं है अगला देखे माईनस 47 डिग्री 30 मिनट ये आ गया माईनस 47 डिग्री 30 मिनट ये आ गया है और आपको इसको बदलना है किसमें radian में ओके देखे कैसे करते हैं माईनस 47 डिग्री 30 मिनट को radian में दलते हैं चलो solve करता हूँ मैं आपके साथ में माईनस 47 डिग्री 30 मिनट ओकी माईनस 47 डिग्री 30 मिनट तो सबसे पहली सवाल तो सरी है माईनस क्यों आ गया यहां पर तो बच्चों देखो क्या होता है कि angle measurement करने का sense होता है ये क्या है बेटा ये है आपकी original ray और इसके ऊपर जो घूमती है वो कहलाती है अपकी movable ray है ना मतलब ये fix ray है और ये movable ray है इसको मालो o point है ये x है और ये क्या है y है तो 2 rays है दो rays के बीच का inclination ही angle कहलाता है दो rays के बीच का जो चुकाओ होता है उसे हम angle बोलते हैं अब यहां पर इस rays को rotate करने के दो तरीके है या तो आप इ इस तरीके से rotate कर रहे है तो आप ध्यान से लेकिए आप anti-clockwise move कर रहे है मतलब घड़ी के चलने के opposite जिसे हिंदी में बोलते हैं वामा वर्त actually you are moving anti-clockwise तो anti-clockwise जो angle होता वो positive माना गया है और अगर इसी ray को आप उपर की तरफ ना move करके नीचे की तरफ move करके लेकिया दे तो ये angle कितना माना जाएगा ये angle negative माना जाएगा तो अगर आप clockwise move करेंगे घड़ी के चलने के according तो ये angle कितना होगा negative तो अगर आप उपर चल ग बताना नहीं पड़ेगा भीया ऐसे घूमो ऐसे घूमो डिर्कली किसी ने हमें बोला plus 30 मतलब anti-clockwise minus 30 मतलब clockwise बड़े आसान से हम पहचान सकते हैं कि हम कहाँ move कर रहे हैं आईए तो minus sign से हमारी कोई लड़ाई नहीं है minus sign को बाहर रख दीजिए ये है मेरे पास 47 degree and 30 minute हम जो formula लगाते हैं degree को radian में convert करने का वो क्या था 1 degree is equal to pi upon 180 radian तो हमारे पास पूरी की पूरी degree होनी चाहिए थी बट हम ये क्या हमारे पास आधा काम तो degree में है और आधा काम minute में है तो सबसे पहले minus को बैठे रहन दो और 47 degree प्लस करके क्योंकि कॉमा 30 minute है तो 30 minute को degree बदलने के लिए क्या करोगे 30 upon 60 degree ये हो जाएगा 30 upon 60 degree क्यों हो गया आप जानना चाहते हैं क्यों हो गया तो अभी आपको मैंने बदाया था कि 1 degree में कितने minute होते हैं भहिया 60 minute होते हैं तो 1 minute में कितने degree बनीगी 1 by 60 degree तो 1 minute में 1 by 60 degree तो 30 minute में 30 by 60 degree मतलब कितना आ गया 1 by 2 तो ये मेरे पास आ गया कितना 1 by 2 मतलब complete मेरे पास degree कितनी बनी minus 47 minus बाहर and plus half degree इतनी मेरे पास degree बन चुकी हैं अब आईए इसको swap करता हूँ मैं तो माइनस बाहर है 2 7 जा कितना हो गया बिटा 2 7 जा 14 carry 1 and 44 और 8 एक 9 plus 1 divided by 2 तो कितना आ गया minus 95 by 2 ये बन गई बिटा आपके पास complete degree so minus 95 by 2 okay 47 and half मतलब 9 का 95 by 2 अब ये complete degree में convert हो चुकी है अब आपको बदलना है इसको so you know radian बदलने के लिए हम किसका multiply करते है पाई upon 180 का so अब हमने multiply करना है so कैसे बदलेगा minus 95 upon 2 into पाई upon 180 चलिए काटना सुरू करता हूँ मैं मैं इसको काटूंगा किसे 5 से तो 5 से ये जाएगा 19 ताइमस और मैं इसको काटूंगा 5 से तो 5 3s are 15 and 5 6 are 30 yes ये हो गया so answer मेरे पास कितना आ रहा मेरे पास answer आया है minus 90 pi upon 36 to 72 radian चेक करता हूँ answer minus 19 pi upon 72 yes exactly बिलकुल सही answer दिखे minus 90 pi upon 72 तो बताइए बत्चों यहां तक आपको बिलकुल क्लियर है कि नहीं है yes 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 विसका स्क्रीन स्क्रीन शॉट ले लो बटाइग बार इसका स्क्रीन ओके इसका स्क्रीन शॉर्ट इसका ले लिजीए डन? याइस बच्चो चलिए तो पहला पार्ट हमारे पास क्या था convert the following degree into the radian into the degree measurement तो जल्दी से अपनी अपनी कॉपियां खोल करके अपने अपनी sheet खोल करके पहला question देख लें एक मिनट दूसरा करा दू उसके बाद देखेंगे दूसरा question है find the degree measurement corresponding to following radian measurement ओके पहला तो मैंने करा दिया आप देखने पहले के पाच्चों आपसे बन जाएंगे फोर्ट के फोर बन जाएंगे की नहीं बनेगे आंगे चलू मैं फोर बन जाएंगे? ये सार ठीके जिसको नहीं बने इंडिवीजियों उसे पूछ लीजेगा अब question number Akshat your sound is missing I want to ask whether you are there Sir I am there I am also answering also Okay okay So और ये चारो के चारो बन जाएंगे न Yes sir Okay so let's move to the second question Second अभी देखा आपने बिटा की Radian को आपने degree को Radian में convert किया अब जो है आप Radian को आप जो है Radian measurement को degree में convert करेंगे ध्यान से देखे इनके उपर degree नहीं लगी हुई है ये नहीं लगी हुई है ये नहीं लगी हुई है ओके तो ये सारे के सारे क्या है Radian और बच्चों याद रखिएगा जो हमारे numbers होते हैं एक दो तीन चार इनकी unit भी Radian ही है मतलब ये जो number पढ़े जाते हैं ये Radian में ही होते हैं ये Radian में ही number होते हैं जैसे आपके सामने कोई number लिखा minus 4 तो minus 4 जो है अगर कुछ उसके उपर degree नहीं लगी हुई तो वो Radian ही है तो यहाँ पर ऐसा नहीं कि आपने 4 देखा और आपने अपने मन से degree लगा लिया ऐसा आपको नहीं करना है ये Radian measurement में ही होता है चलिए page number तो हम अब solve करते हैं अगला question जो हमारे पास दिया गया है अगला question है एक question मैं example बताऊंगा फिर सारे बन जाएंगे आपसे जैसे मैं पहला उठा लेता हूँ minus के load में लेना minus बाहर बैठा लेगा 11 upon 16 Radian को बदलना आपको degree में okay so 11 upon 16 what is this this is given in radian and you have to convert how much degree आपको बताना है कि ये कितने degree में होगा तो हम जानते हैं कि 1 Radian equals to होता है कितना 180 upon pi degree ये कभी मुझे भूलता नहीं क्योंकि degree 180 उपर रहता है तो 11 upon 16 Radian equals to होगा 11 divided by 16 multiplied by 180 upon pi degree pi मतलब 22 upon 7 ये तो सब लोग जानते होगे कि pi का मतलब 22 by 7 होता है और ये degree मैंने उपर लगा दी है अब चलिए solve करते हैं तो 11 से कितने बार जाएगा भाई दो बार जाएगा 22 दो से कितने बार जाएगा 90 बार जाएगा 180 और काटो और काटना सुरू करते हैं 90 से ये 2 times जाएगा तो 45 और ये गया 8 सो कुल मिला के मेरे पास कितना बच गया मेरे पास बच गया 45 multiplied by 7 और नीचे मेरे पास बचा है 8 क्या है ये डिग्री है बट अब ये complete डिग्री तो है नहीं तो पहले इसको solve करते हैं तो इसको solve करते हैं 45 multiplied by 7 करते हैं 45 multiplied by 7 7, 5s are 35 carry i 3, 7, 4s are 28 and 3, 28, 28, 29, 31 315 so it is 315 divided by 8 डिग्री अब बच्चों डिग्री में है आपको radian में चाहिए है डिग्री मेजर्मेंट आपके पास ये है आपको radian में चाहिए है डिग्री में चाहिए है minute में चाहिए second में चाहिए है ऐसा radian तो दिया था डिग्री में convert हो चुके है अब देखो बच्चों यहाँ से थोड़ी सी मेना पड़ीगी अब देखिए आप 315 8 से डिवाइट करो तो कितने बार चाहिएगा 8 से 4 बार 35 होता है 3 बार 24 तो यह हो गया 24 11 में से 4 गया 7 बचते हैं यह 0 बचेगा यह कितना बचेगा 5 8 8 जा 64 8 9 जा 72 8 9 जा 72 So here it is 3 अच्छे से ध्यान से देखो बच्चों What is this? This is 39 प्लस 3 अपॉन 5 डिग्री मैंने क्या किया? मैंने इसको Mixed Fraction में लिग दिया है तो 49 complete डिग्री है और बची हुए कितने डिग्री है? पिटा स्वरी यह 8 था 39 complete डिग्री and this यह बन गया अपने पास मतलब 39 complete डिग्री है and बाकी क्या है? बाकी जो 3 by 8 डिग्री है वो 1 से कम है जो बाकी 3 by 8 डिग्री है वो जो है वो 1 से कम है So 39 complete डिग्री and rest 3 by 8 डिग्री are less than 1 So अब मेरे पास देखो 39 complete डिग्री है प्लस बिटा 3 by 8 degree है मैं इसको क्यों ना minute में convert करना हूँ तो मैंने बताया था आपको 1 degree में कितने minute होते हैं 60 minute होते हैं so multiplied area बाद में 60 कर दूँगा तो कितना आएगा मेरे पास देखो काटा कुटी करते हैं इसको यहां solve कर लेता हूँ 3 upon 8 into 60 चार से काटता हूँ दो और चार से काटूंगा कितने बार जाएगा पंद्रा बार ओके तो 3 into 15 how much it is 45 by 2 minute 45 by 2 minute ओके तो मैं इसको लिख सकता हूँ 45 by 2 minute 45 में 2 से divide करो 45 में 2 से divide किया 2 2 जा 4 तो यहां पर 4 आएगा यहां 1 आएगा फिर 5 ऐगा 2 7 जा 14 27 जा 14 कितना बन गया 1 तो बच्चों देखो धान से complete ही क्या बनेगा 27 raise to 1 2 so 39 degree plus 27 raise to मतलब plus 1 by 2 27 complete minute and 1 by 2 जो incomplete minute so I can write it 39 degree comma 27 complete minute हो गए है और 1 by 2 incomplete minute बचे हुए है और 1 by 2 incomplete minute जो 1 से कम है तो उनको second में बदल दो हर minute में कितने second होते हैं 60 second होते हैं तो यह कितना बज़न गया 30 मतलब 39 degree 20 second 27 minute and 30 second बताओ समझ में आया कि नहीं आया है येस येस इसकी screen shot ले लो एक बार आंसर चेक कर लेता हूं एक बार मैं आंसर चेक कर लेता हूं इसका येस 39 degree 22 minute and 30 seconds ओके यहीं आंसर आया है येस वह थर्टी नाइक 22 मैंने कहीं पर गलती से 22 आना चाहिए यहां पर एक मिनट 27 नहीं आ रहा है किया या तो उन्होंने गलती करी है या मैंने गलती करी है जा बेका तो यहां पर टू ही आएगा ओके यह तो कुरा कैंसल हो जाएगा वन नहीं बचेगा वाइब बचेगा तो फाइब बिल्कुल सही है यहां पर बच्चो 22 कर लिजिए यह में स्टेक था मेरा इसको सही कर लिजिए तो 39 डिग्री 22 सेकेंड 30 मिनट बोलो क्लियर यह तो यह हमारा यह वाला पार्ड भी हो गया है हमारे पास कंप्लीट अब देखते हैं तो जल्दी से आप देख लिजिए question number अपने पीडियाब में भी आप open करके देख सकते हैं question number two में कोई problem रेडियन को डिग्री सुरू के दो ही टफ हैं बागी के दो बहुत आसान है दो बात लाश्ट के क्योंकि पाई से पाई कैंसल हो जाएगा हमारे मजे हो जाएंगे बताइए question number two में किसी को को प्रॉब्लम तो एक बर बोल दो चली अब बात करते हैं एक formula की जो की बहुत important है हमारे लिए और याद रखिएगा वो formula जो है केवल और केवल आपका radiant system में ही लगेगा इसको मैं new page ले लेता हूँ एक मिनट 11.1 चली इवरा second chapter का open करके खो theory करो second chapter लगा math second chapter चली यह देखिए अब करते हैं इसको ओके तो formula हम बनाने जाने वाले हैं दूसरा formula बनाने वाले हैं आपको याद होगा अपने class 10 में पढ़ाता length of arc का formula length of arc length of arc का formula अपने class 10 में पढ़ा था क्या था मैं बता लेता हूँ आपको यह दि आपके पास कोई circle था और उस circle में कोई arc हुगा करता था जो center पे angle theta subtend करता था और जिसकी radius थी तो मैं बोलता था length of arc क्या होगा तो आप बोलते थे सर वेरी सिंपल 2 pi r into theta by 360 यह था length of arc 2 pi r into theta by 360 और याद रखेगा वहाँ पर theta किसमें चलता था degree में क्योंकि 10th class तक हम theta को radial में जानते भी नहीं थे तो यदि मैं इसको देखूं जल्दी से 2 से काट दूं ओके तो यदि मैं इसको यहाँ पर काट नूं 2 से तो क्या बन जाएगा यह अपने पास 180 और यह क्या बन जाएगा मेरे पास r को मैं यदि अलग कर लूं तो r ये पास बन जाए बोली बच्चों बनेगा की नहीं बनेगा यस theta into pi upon 180 अब एक चीजा आप जी मैंने आपको पढ़ा गया है अगर degree वाले angle में अगर pi upon 180 का multiply कर देंगे तो यह पूरा का पूरा जो box है pi upon 180 का multiply करने के बाद radian में convert हो जाएगा की नहीं हो जाएगा बताओ अगर degree के angle को yes तो मतलब यह क्या है this is l equals to r multiplied by theta in radian तो formula क्या बनेगा चो theta in radian का theta in radian is equal to l by r तो formula लिखिए angle is equal to r upon radius angle in radian only radian में ही लगेगा यह formula is equal to r upon radius angle in radian is equal to r by radius आँगे की जितने questions आपको इस exercise में दिये हैं वो इसी formula से लिकर लगने है एंगल is equal to r upon radius तो r is equal to angle into radius r is equal to angle in radian multiplied by radius चलिए आईए देखते हैं इस question को एक question कर ले तो आपको और ज्यादा clear हो जाएगा रोले नहीं को शुट ले ले इसका screenshot ले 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 डूसर गोड़ की ले नेक्स कोस्टिन तो यस क्वेशन अमबर थ्री वी आठीशन वर कोस्टिन नमेर थी आव वील मेंक्स 360 revolution in one minute through how many radian in dust and in one second but one second qi हो रही है मतलब math से जादा physics लगी हुई है कि कह रहा है 360 revolution कर रहा एक मिनट में आजो भीया एक मिनट में 360 revolution मतलब 360 round और बात को ही second की तो एक मिनट में कितने second होते हैं 60 second 60 second में हो गए 360 round तो एक second में कितने होंगे 360 divided by 60 मतलब की 6 round okay 360 divided by 60 equals to 6 round मतलब अब ये क्या है 6 round है अब बच्चों देखिए हमको जो answer है वो निकालना है question में किरा है कि how many radians ये एक second में travel करेगा भाई बहुत ही simple सवार है अब एक second में 6 चकर लगा रहा है अगर आप बात करो एक round का angle एक round में आप सब लोग जानते हैं कि एक round में कितने degree होते हैं 360 degree तो एक round में cover होते हैं 360 degree ओके तो 6 round में cover होंगे कितने 360 multiplied by 6 degree तो 6 round में कितने चलेंगे 360 degree multiplied by 6 ओके तो हमको answer किस में चाहिए हमको answer चाहिए radian में और ये तो अभी degree आ रहा है तो answer radian में कितना होगा 6 multiplied by 360 और radian में बदलने के लिए आपको सब को पता है किसका multiply करते हैं pi upon 180 का तो 180 से ये cancel हो जाएगा कितने बार दो आंसर होगा 12 pi समझ गया है answer कितना होगा 12 आप इसको ऐसे भी समझ सकते थे कि सर ने भी बताया था कि straight angle कितने का हुआ करता 180 degree होता है pi का तो complete angle कितने का होगा 2 pi का मतलब एक चक्कर का complete angle कितना बनता है 2 pi जिसको आप 360 बोलते हो वही रेडियर में क्या होता है 2 pi तो जब एक चक्कर का 2 pi बनेगा तो 6 चक्कर का कितना बनेगा 12 pi तो answer वैसे भी आ गया चलो देख लो अब जल्दी से देखे question number 45678 में मैं आपको कौन सा question बता दूँ आराम से रेखे के full तसल्ली के साथ आपके पास pdf है open करिए pdf और जो question में दिक्कत है बिल्कुल full delivery के साथ उससे पूछिए कहां पर कोई doubt आ रहा है question number 123456 में कहीं पर कोई problem है तो बताईए आप pdf अपना open कर लें ठीक ना और उससे देखें देखें कर is नम्बर 6 चलो भई कोशन नम्र 6 बताते हैं कोशन नम्र 6 कैसे करना है क्वेस्चन नम्र 6 का कहना है इफ इन टू सर्किल्स आर्क अप दे सेम लेंगल 60 डिग्री एंड 75 डिग्री एड दे सेंटर ठीक है दो सर्किल हैं सेम लेंथ हैं आपको रेडियस निकालनी है कि find the ratio of their radii चली अभी हमने क्या formula पढ़ा है हमने आपके सामने अभी आपको formula पढ़ाया है कि angle is equals to arc divided by radius अभी हमने पढ़ाया आपको angle is equals to arc upon radius yes yes so I can theta is equals to l by r theta is equal to l by r so here l equals to कितना theta into r l equals to theta into r yes अब यहां पर क्या कह रहा है कि दो same arc है question पढ़ रहा हूं देखे into circle arc of the same length अच्छी बात है भी यह मतलब दो arc है दोनों की length same है तो दूसरा arc मान लेता हूं l1 और दूसरा arc मान लेता हूं l2 और दोनों की length same है मतलब l1 equal to l2 क्योंकि आपने कह दिया कि दोनों की length same है तो l1 equal to l2 formula लगाई यह theta 1 r1 equal to theta 2 r2 क्यों होगा क्योंकि l equals to theta r है तो l1 के लिए theta 1 r1 l2 के लिए theta 2 r2 होगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं इसमें theta 1 r1 equal to theta 2 r2 अब तो theta 1 r1 equals to theta 2 r2 हो गया हमें क्या निकालना है radius ratio r1 upon r2 equal to हो जाएगा theta 2 by theta 1 अब देखते हैं angles क्या क्या दिये गए हैं तो septended angle दिया गया है 60 degree and 75 degree मतलब पहला angle 60 है दूसरा 75 है तो ratio हमारा दूसरा angle उपर आएगा 75 degree upon 60 degree अब आपको radian में बदलने की जरूद नहीं क्योंकि radian में बदल भी लोगे अगर हलाकि यह formula radian में लगता है तो इमानदारी से आपको pi upon 180 का multiply उपर करना चाहिए और pi upon 180 का multiply नीचे करना चाहिए क्योंकि यह angle radian के लिए है मगर कोई दिक्का नहीं होगी अगर आप radian में नहीं भी बदलोगे तो दोनों cancel हो रहे है क्योंकि ratio वाला question है काटना पड़ेगा अपन को कितना आया 75 upon 60 15 से काट दो पांच बार चार बार आसर आगया 5 by 4 चेक करिए यही answer है क्या 5 by 4 yes exactly does the ratio of the radia is 5 by 4 बोले बच्चों clear है yes yes sir so answer इसके screenshot ले लिजे तो बहुत सरल तरीके से आप इसको कर सकते हैं l equals to theta n2 are l1 l1 l2 दोनों की equal है yes और देखिए कोई doubt इस पूरी exercise में चले आंगे हम लोग exercise one में no doubt ओके चली exercise two की तरफ चलते हैं exercise two आने वाली है आईए देखते हैं अब हमको पढ़ना पढ़ेगा पूरा quadrant system यहां तक टिग्नोमेट्री का किबल एंगल वाला part पढ़ा है अब यहां से main टिग्नोमेट्री सुरू हो रही है बिल्कुल और फुल पावर में अपने टिग्नोमेट्री जो है यहां से आएगी तो वर्ट टिग्नोमेट्री का मतलब क्या होता है वर्ट टिग्नोमेट्री दो वर्ट से बना है ट्रेगॉन एक ग्रीक वर्ड है ट्राइगॉन का मतलब होता है ट्राइगॉन एन मेट्रॉन का मतलब होता है मेजर्मेंट मतलब किसी ट्राइगल के मेजर्मेंट के साइन्स को बोलते हैं ट्रिग्नोमेट्री ट्राइगल के मेजर्मेंट में छे चीजे आती है वो चाहती है, एक है A, B, C, Small A, Small B, Small C और Angle A, Angle B, Angle C, याद रखिए, तो ये 6 चीजे क्या है ट्रेंगल के मिजर्मेंट में एक तो इसके 3 Angle, Angle A, Angle B, Angle C और दूसरा इसकी 3 Sides, 3 Sides का नाम क्या है, सबसे पहली Sides B है तो A, B को नाम आपने दे दिया है, Small C बोला जाता है, वर्ल्ड में यही चलता है A, B को Small C क्योंकि ये Angle C के सामने है, दूसरा B, C, B, C Side का नाम होता है Small A क्योंकि ये Angle A के अपोजिट है, और तीसरा जो है, A, C, इसका नाम है आपका Small B क्योंकि ये Angle B के अपोजिट है, तो ये आपके पास में जो है, ये हो गए, आपके पास में ये तीन Sides हो गए, और तीन Angle हो गए अगर आप कहते हैं कि हम किसी ट्राइंगल को Mesur कर लिए हैं, कोई ट्राइंगल हमें में में जो हो गया है, इसका मतलब आपको ये 6 की 6 चीज़े पता चल गए हैं अगर आपको ये 6 की 6 चीजे पता चल गई हैं इसका मतलब आप इस triangle की पूरी कुंडली बना सकते हैं कि ये triangle कैसा है पूरा सब कुछ इसके बारे में आप बता सकते हैं बट सवाल ये है कि क्या हमें ये 6 की 6 चीजे पता रहेंगी नहीं एक triangle की पूरी जानकारी के लिए आपको सवाल में चार चीजे दी जाएंगी अगर पूरा triangle आपसे पूचा गया है अगर किसी कुंडली बनाने में आपको बोला गया है कि is triangle की कुंडली बनाओ इस ट्रैंगल के जन्म से लेकर के इसके मरने तक का पूरा हिसाब किताब बताओ तो आपको वो चार चीजे दी रहेंगी वो चार चीजे कुछ भी हो सकती है हो सकता है तीन एंगल दे दे या एक साइड दे दे या तीन साइड दे दे एक एंगल दे दे अगर आपको कुरी चार चीज़ें पता हैं तो आप इस ट्रेंगल की कुंडली पूरी-पूरी बना सकते हो तो टिग्न Mayo की देशा में कदम बढ़ाते हैं सबसे पहले हम देखते हैं कि टिग्नो मैंट्री में different different technometric ratios के sign क्या होते हैं positive angle के लिए और negative angle के लिए तो technometric में यदि आपके पास एक right angle triangle अब right angle triangle की दुनिया से धीरी से हम बाहर निकलाएंगे यह है A, यह है B और यह है C, ओके यह है angle theta इसको right angle भोलते हैं अगर यह theta है तो यह angle इसका complement के दाएगा 90 minus theta तो एक ही time में के बल एक ही angle के बारे में बात कर पाऊंगा मैं तो इस technometric इस angle के लिए जो है जो है जो है technometric ratios define किये गए हैं पहला sin theta, दूसरा cos theta, तीसरा 10 theta और sin का reciprocal होता है cosec, cosec theta, cos का reciprocal होता है sec theta and 10 का reciprocal होता है core theta, यह 6 technometric ratio define किये गए है, इन theta आप लोग सब लोग जानते हैं sin theta is equal to theta के सामने होती है perpendicular, सबसे बड़ी वाली side होती है hypotenuse और जो theta से चिक क्यों ही side होती है उसको भूलते हैं base तो याद ले, sin theta is equal to perpendicular upon hypotenuse, cos theta is equal to base upon hypotenuse and 10 theta is equals to perpendicular upon base okay, इसका reverse कर दीजिए, तो reverse कर देंगे cos theta is equal to hypotenuse upon perpendicular, इसको पलट तो sin को पलट करके cos बन जाता है cos को पलट करके, यह तुम्हारे लिए बता रहा हूँ, क्योंकि तुम्हारा weak है hypotenuse upon base and 10 theta का reciprocal ले दीए, इसको पलट तो 10 theta का reciprocal होता है cos theta, तो P upon B को पलट होगे तो B upon P, बोलो प्रियांची समझ में आया yes sir, इसकी screen shot ले लिजिए, तो यह अपने पास में जो है, यह हो गया six trigonometric ratios, जिए 6 trigonometric ratios आ गए है, अब लिखे heading डालिए बच्चों, trigonometric ratios for negative angle heading डालिए, trigonometric ratios for negative angle देखते है, trigonometric ratios for negative angle, यह मेरे पास axis है, यह x axis है, यह y axis है और यह बन रहा है, मेरे पास positive angle theta, यह मेरे पास बन रहा है positive angle theta, hypotenuse हमेशा positive होता है ओके, perpendicular यह कहलाएगा और base यह कहलाएगा, तो चलिए देखते है, sin theta is equals to P upon B sin theta is equals to P upon H, यह होगा, sin theta is equals to P by H था बच्चों, and 10 theta is equals to P upon B यह होगा, positive angle यह तो हम पढ़ते आ रहे हैं, अब यहाँ पर बात करते हैं, entry करती है, negative angle की entry करवाते हैं यह देखे, negative angle यहाँ पर entry होड़ा, तो जितना उपर theta था, उत्री नीचे का negative angle हमने ले लिया, यह देखे, यह negative angle ले लिया, ओके तो negative angle अगर आप उपर की तरफ प्लस पी चलते थे, तो नीचे की तरफ कितना चलेंगे, minus और hypotenuse तो यही रहेगा, क्योंकि hypotenuse जोता है, distance है, तो h ही रहेगा, sin of minus theta, तो sin minus theta is equals to हो जाएगा, minus का upon का h, and you can write like this, minus of p by h, और p by h क्या था, p by h क्या था, p by h क्या है, यहाँ से था, sin theta, तो यह क्या बन जाएगा, minus sin theta, तो बच्चो एक आपकी जिंदगी भर में लगने वाला formula developed हो चुका है, कि sin of minus theta is equals to minus theta, ओके, no, cos theta is equal to b upon h, अब हम लें, cos of minus theta, तो cos minus theta, यहाँ के लिए cos देखिए, cos में base तो अभी भी भी ही लगेगा, और hypotenuse अभी भी h है, मतलब minus part कहीं से नहीं आया है, तो cos minus theta is equal to b upon h, ओके, और b upon h equal to क्या होता है, तो formula क्या बन गया, कि cos में minus sign पर नहीं करेगा, cos minus theta is equal to cos theta, ठीक है, अब 10 की बात करते हो, 10 minus theta, तो 10 minus theta मतलब नीचे वाले angle, यह minus theta यहाँ पर रहेगा, minus theta, यह base, minus theta angle के लिए 10 theta लेते है, 10 theta is equal to the perpendicular, तो perpendicular कितना है, minus p, base as it is रहेगा, तो answer कितना आगया, minus of p by b, better you can write like this, 10 theta is equal to minus of 10 theta, नोट कर लीजे तो यह हो गया, minus 10 theta, तो तीन टिग्नोमेट्रिक रिशो है, sin minus theta is equal to minus sin theta, cos minus theta is equal to cos theta, and 10 minus theta is equal to minus 10 theta, मतलब टिग्नोमेट्रिक का असर जो है, minus sign का केवल 10 को होगा है, cos को कोई असर नहीं होता है, और जिनको minus sign खिलाने का असर नहीं पड़ता है, ऐसे function को हम बोलते हैं, बच्चों, even function, जिनको माइनस साइन खिलाने में असर नहीं पड़ता है ऐसे फंक्शन कहलाते हैं इवन फंक्शन और जिनको माइनस साइन खिलाने में माइनस साइन वो बाहर उगल देते हैं जैसे इसने माइनस साइन को उगल दिया 10 ने माइनस साइन को उगल दिया ऐसे फंक्शन को हम बोलत कितना होगा बच्छों माइनस कॉसेग थीटा ओकी माइनस थीटा क्या होगा बच्छों सेक्ट पर कोई असर नहीं पड़ेगा सेक थीटा and court minus theta is equal to क्या होगा बच्छों but minus theta is equal to minus court theta चलो बताओ मुझे क्या नहीं समझ में आई मानदारी के साथ कोशिश मैंने पूरी करी है बिल्कुल clear हेक्दम अच्छे से यस तो यह बन गए बच्छों हमारे टिग्नोमेट्रिक रेशियो ओके ठीक ना यह हमारे बन गए है टिग्नोमेट्रिक रेशियो चलिए अब अब अप्षट क्लियर एनी प्रॉब्लम अब देखें है अब हम अपनी टिग्नोमेट्री 360 डिग्री एंगल के लिए लेके चलते हैं 360 डिग्री एंगल के लिए हमारे टिग्नोमेट्रिक क्या होगी 360 डिग्री एंगल के लिए हमारे टिग्नोमेट्री क्या है तो अगर यह 0 डिग्री से लेकर 90 डिग्री के बीच में रहेगा तो रेडियन में बदली है सर क्योंकि अब तो रेडियन में बात करते हैं सब्सक्राइब तो इन जगहों पर टिग्नोमेट्री के रेडियन पे निशान क्या होंगे बहुत आसान है जान पानना इस बात को देखे यहाँ पर साइन थीटा क्या होता है इस क्वाड़ेंट में आप देखे सारे के सारी डिस्टेंस है चाहे आप कोई वी ट्रैंगल बना लो आप यहाँ पर तो यहाँ पर perpendicular भी positive है, base भी positive और hypotenuse तो positive होता ही है मतलब यहाँ पर trigonometry के सारे ratio होते हैं क्या positive तो मतलब यह क्या होगा all positive तो पहले वाले symbol में मैं क्या होगा all, a for all तो यहाँ पर first quadrant में मतलब 0 degree से ले करके 90 degree के बीच में यह 0 radian से ले करके 5 by 2 radian में क्या होंगे, सभी trigonometric ratio क्या आएंगे positive all सब के सब positive हाएंगे अब आईए second quadrant में, तो देखिए second quadrant में क्या हो रहा है अगर आपका triangle जो है second quadrant में जाता है अगर आपका triangle second quadrant में जाएगा, मतलब आपकी ray जो है second quadrant में जाएगी इस तरीके से तो देखिए वहाँ पर perpendicular तो plus है, आपका जो perpendicular बनेगा वो तो positive है ओके, perpendicular आपका positive है, hypotenuse positive है, मगर base क्या है, negative है तो इस base के negative होने की वजए से, वो trigonometric ratio जिन में base आता है, वो सब negative होंगे तो प्रकृती बताओ मुझे कि base किसमे किसमे आता है प्रकृती बताओ ये, base किसमे किसमे आता है बिटा एक तो आता है, cost में, एक तो आता है 10 में, और cost में आएगा तो sec में आएगा और 10 में आएगा तो cot में आएगा मतलब यहाँ पर all positive है, यहाँ पर कौन positive होगा जिसमें perpendicular है और hypotenuse है मतलब यहाँ पर sin positive होगा मतलब यह sin theta का घर है कहो बच्चों, समझ में आया कि नहीं आया Yes, Sir तीसरा, तीसरा quadrant में कौन positive होगा तीसरे quadrant में आप आईए, तीसरे quadrant में देखिए यहाँ पर perpendicular भी negative है और base भी negative है तो 10 theta जो होगा वो होता है perpendicular of base तो minus से minus cancel हो जाएगा और बन जाएगा positive तो यह जो third quadrant है, वो किसका घर है? यह 10 का घर है ओके? एंड लास्ट जो fourth quadrant है fourth quadrant में देखिए यह तो positive है और यह क्या है? negative और यह क्या है? positive मतलब base positive है और hypotenuse positive है base यह है और यह hypotenuse positive है तो base upon hypotenuse positive होगा मतलब यह किसका घर हो? cost का तो एक finally diagram मना लो गच्चों A, S, T, C all, sin, tan, cos मतलब first quadrant में all positive second quadrant में sin positive third quadrant में 10 positive और fourth quadrant में cost positive note कर लिजे A, S, T, C after school to college ओके इसको याद करने का तरीका है done sir after school to college अब ये से तका सफ्का है आपका फॉर्मला का फॉर्मॉला से आप पताके जो रिजडस extrêmement साई है कर सकते हैं कि किस quadrant में कौन वेरी होगा अब चलिए देखते हैं बच्चों अब एंगल कि कि एंगल जो है वो एंगल कितना होगा एंगल ठीक है न एंगल देख लेते हैं तो क्या बोलते हैं multiple and sub-multiple एंगल देखते हैं की कितने होंगे मतलब आभ हमें देखने हैं एंगल को थे यह अपने पास में कितना है ये वाली जो लाईन है ये लाइन थे नाइंटी यह पर डाइट किर टू यह वाली लिखते हैं अब मैं आपको यहां पर देखिए बताने वाला हूँ एक बहुत अच्छा फॉर्मूला ये किसका घर है और का घर है ये साइन का घर है और ये कॉस का घर है चलिए तो पहला फॉर्मूला मैं डेवलप कर रहा हूँ साइन इस क्वाडरेंट में फस्ट क्वाडरे to minus theta बच्चों याद रखिएगा जब भी हम ये वाली line cross करते हैं 90 के आजू बाजू जाते हैं या तो 90 minus theta या 90 plus theta तो trigonometric ratio change हो जाते हैं मतलब trigonality अनुपाद जो है वो बदल जाते हैं कैसे बदलते हैं अगर आप ये line cross करोगे जिसको कहते हैं y axis अगर आप y axis के आजू बाजू खेलें तो trigonometric ratio आपके बदल जाएंगे कैसे बदलेगा वेटा sign tough हो जाएगा kost में और Łukos interchange हो जाएगा sign 10 interchange हो जाएगा court में और court interchange affect me sex interchange हो जाएगा kosek में kosek interchange हो जाएगा second में बोलो समझ में आया yes sir sign Can send साइन में 10 कॉट 10 में सेक कॉसेक में कॉसेक में प्रियांशी प्रगति आप लोगों से स्पेशल निवेदान है जो ना समझ में यह सब बोलना मेरे से पूछ लेना टाइम लग जाए कोई दिक्कत नहीं है बड़ पूछ लिजेगा तो है ना क्योंकि बाकी सारे बच्चे जो हैं बड़ी क्लासेस के हैं आप दो बच्चे थोड़ा से छोटी क्लासेस के हैं इसलिए आप लोग पूछ लिजेगा तो sin cos 10 cos cos जो है ये convert हो जाएगा आईए देखते हैं कैसे convert करेंगे तो जैसे पहला formula मेरे पास हाया sin 90-θ कहलो या sin 180-θ कहलो 90 मतलब ये वाली line के पीछे जा रहे हो मतलब change हो जाएगा तो sin किसमे change हो जाएगा cos में तो ये कितना हो गया cos थीटा कि अगला कॉस 90 माइनस थीटा कितना हो जाएगा बिटा यह बन जाएगा साइन थीटा क्योंकि कॉस किसमें चंज होता है सिम्हेव çek ثोप हूँ है अपका कौन सा है टं टं नाइन थी जाई हो या पाई भाई टू किटा कह लिए तो यह क्या क्या हो जाएगा कॉट थीटा सेक नाइन्टी मैनस थीटा क्या हो जाएगा यह हो जाएगा कुसेक थीटा को सेक नाइन्टी मैनस थीटा क्या हो जाएगा यह सेक थीटा एन कॉट नाइन थीटा कॉट हो गया क्या नहीं हुआ कॉट नाइन थीटा हो गया क्या 10 थीटा अब च यहाँ पे सारे के सारे positive होते हैं इतने technometric ratio है सब के सब के आएंगे positive ये भी positive ये भी positive ये भी positive ये भी positive तो किसी भी प्रकार का sign लगानी की जरूरत नहीं है ये 10th class वाले formula बन गए अब चलते हैं next quadrant पे तो next quadrant जो है इधर की तरफ आ रहे है second quadrant तो second quadrant क्या बनेगा यदि आप इधर की तरफ आओगे तो second quadrant का angle बनेगा 90 प्लस थीटा तो आईए हम बनाते है formula 90 प्लस थीटा के लिए तो sign 90 प्लस थीटा लिख लो या प्रवेर टू सीन नाइटी प्लस थीटा, cos 90 प्लस थीटा, 10 90 प्लस थीटा, cot 90 प्लस थीटा, and sign 90 प्लस थीटा, last cosec 90 प्लस थीटा कोसेक 90 थीटा चली solve करते हैं कैसे solve करेंगे sign 90 प्लस थीटा cos 90 10 90 प्लस थीटा cot 96 90 kosek 90 sign 90 तो sign है change हो रहा है ये वाली line change हो रही है 90 के r पार हो रही है y axis cut हो रहा है इसका मतलब trigonometric ratio change हो जाएंगे sign का compliment क्या होता है cos थीटा बन जाएगा 10 का cot बन जाएगा cot का 10 बन जाएगा sick का cosek बन जाएगा और cosek का sick बन जाएगा अब लगा ये chin चिन कैसा लगेगा 90 प्लस थीटा मतलब second quadrant कौन रहता है ये sign थीटा का मायका है मतलब यहाँ पे sign positive होगा और sign का ultra cosek positive होगा पारकी सब negative तो sign कहां बैठा हुआ है देखिए sign ये बैठा हुआ है मतलब sign 90 प्लस थीटा एककोल टू कॉस थीटा ये प्लस होगा और cosek कहां बैठा हुआ ये बैठा हुआ है तो ये प्लस होगा बाकी सारे क्या होंगे negative आ गया समझे बच्चों ये सर्ण करिए सबी लोग स्क्रीन्शॉट ले लो भाई और नहीं आया है तो फिर से पूछो sign 90 प्लस थीटा होगा plus cost थीटा cos 90 प्लस थीटा minus sign थीटा 10 90 प्लस थीटा cot थीटा cot 90 प्लस थीटा minus 10 थीटा and sec 90 प्लस थीटा minus cosek थीटा and cosek 90 प्लस थीटा सेक थीटा क्लियर चलिए देखे इसका यूज बहुत अच्छा है जैसे मान लिजे आप से बोल दिया गया कि मेरे को कॉस्ट डिगरी की वैल्यू बताओ कैसे करोगे बिटा कॉस्ट वन ट्वन्टी की वैल्यू आपको इसर ने सिखाया है कि कॉस्ट वन ट्वन्टी की लिख लो कॉस्ट नाइन्टी प्लस थर्ट ओके नाइन्टी के आजू बाजू मतलब ये वाली लाइन है मतलब चेंज हो रहे हो तो क्या आएगा साइन थर्टी आएगा और कौन सा क्वाडरेंट है सेकेंड क्वाडरेंट है सेकेंड क्वाडरेंट में देखो कॉस्ट क्या होता है निगेटे होता है तो अंसर आगया माइनस साइन थर्टी मतलब माइनस का वन बाई टू समझ गया ना माइनस का वन बाई टू अंसर आगया आप से पूछा जाए बताईए कि 10 150 degree की value क्या है चलो जल्दी से बताओ 10 150 किता होगा 10 150 बताई ये कितना होगा बच्छो 90 प्लेस टे पूरा बताओ देखिए 10 150 एक प्लेस्टी हो जाएगा 10 हो जाता है कॉर्ट में और सेकेंड कॉडरेंड जो होता है किसका घर होता है साइन का तो 10 तो नेगेटिव में टूटेगा तो माइनस और कॉट 60 की value क्या होती बच्छो 1 by root 3 समझ गया ना root 3 minus 1 by root 3 yes sir तो minus 1 by root 3 answer कितना है इसका minus 1 by root 3 तो इस तरीके से आप इसको find कर सकते हैं चलिए तो 2 उपे हम सीख चुके हैं हमने 90 minus theta के सारे formula पढ़ लिए और 90 plus theta के पढ़ लिए अब हम पढ़ने वाले हैं 180 minus theta और 180 plus theta तो आपको मैंने बताया है कि इस line में कभी कोई trigonometric ratio नीचे या उपर change नहीं होता है अगर आप ये 180 degree है यानि की pi है अगर आप उपर की तरब जाएंगे तो आपका angle मिलेगा आपको 180 minus theta और अगर आप theta degree नीचे की तरब जाएंगे तो आपको angle मिलेगा 180 plus theta तो no change कोई trigonometric ratio change नहीं होगा बट plus या minus according to quadrant आएगा जैसे second quadrant है तो sine का घर और third quadrant है तो 10 का घर चली अब मैं आपसे पूछता हूँ कि क्या होगा बच्चे बताएं पहला formula है पहले मैं लिख देता हूँ sine 180 minus theta तो 180 minus theta पहचान लेजे कौन सा quadrant लगेगा second quadrant क्योंकि ये है 180 है तो 180 में से आप पीछे जा रहे हो ना पीछे जाओगे तो यहां आओगे और 180 से आँगे आओगे तो यहां आओगे 180 minus theta मतलब second quadrant तो sine 180 minus theta पॉस 180 minus theta टैन 180 minus theta ओके cot 180 minus theta and sec 180 minus theta and cosec 180 minus theta यह देखिए यह आपके trigonometric ratio है चलिए अब मुझे बताते जाईए sin 180 minus theta no change वैसे लिख दो sine theta ओके हाँ अब चिन्ध लाश्ट में लगाए हाँ बुलो यह लगा दो चलो बताओ sin 180 minus theta क्या आएगा प्लस आएगा कि माइनस आएगा सर प्लस प्लस आएगा क्योंकि second quadrant है खुद का उसका घर है और खुद के क्या होते हैं positive होता है तो प्लस आएगा बताइए cos 180 minus theta आएगा minus cos theta very good minus cos theta 10 180 minus theta क्या आएगा माइनस 10 minus 10 theta minus cos theta change होएगा यह नहीं बेटा वाई यह है न यह देखो यह line है इस line में कभी कोई change होता है नहीं समझ गया न एक तो तरीका यह है या दूसरा तरीका यह है कि 90 का multiple देखा करो तो 90 का multiple क्या है टू याने even तो जिसमें 90 के even multiple होते है मतलब यह वाली पड़ेगी इसमें no change और जिसमें 90 के odd multiple होंगे उसमें यह वाली लाइन पड़ेगी मतलब चेंज चली तो 10 180 मैंस थीटा मतलब माइनस 10 थीटा कॉट 180 मैंस थीटा बूलिए क्या होगा इस फिटा से BLACK क्या हो तो सेकंड यह थीटा होगा बिल्कुम से मैंने मैंने माइनस आपको धो धोका देनी के लिए लिखा है यह प्लस को सेक्षीटा होगा बिकोस यह सेकेंड कॉडरेंट में है आ rebellion positive होगा तो cosec भी positive होगा बिल्कुल सही बात है चलिए तो ये हो गई sign की बात है चलिए अगला पढ़ते हैं 180 प्लस थीटा जाई है थर्ड क्वाडरेंट में sign अब इस बार में 180 को मैं बोले girls फाई प्लस थीटा कोउस अपक्रण 5 फ्लस थीटा ऐस है साइन पॉसटें को सेख पाइ प्लस थीटा ओके और कोड पाइ प्लस थीटा चलिए बताएए मेरे को मांनस साउन इडाई से थीडा कुए थेर्ड कोडरेंट है सबस्क्राइब बागी सारे निगेटवित गलेंगे टेंडर पॉढई क्या होगा प्यान्ष का सदweiqué एकजेक्टिये थेन पी फिलस थीटा में टीन वेस्ट सेक थेटा या वरे त्विस टो सेकप यीटो acaba सेक पये प्लस थीटा है वीरियनिस टियों स्ट आइश पार फीपलर स्ट टaken थी alltså सर citizen 004 टीट कॉर्ट नेस तरिशन आंटने कुछ तो यह बन गए बच्शों की पास के 180-й, और 180, 180-theta, 180-theta, अब चलते हैं, 270-theta and 270-theta, ठीक ना, तो 270-theta, 270-theta, तो यदि इधर की तरब मैं चलूंगा, तो यह होगा 270-theta, इसी को मैं क्या बोलता हूं, 3 pi by 2, pi by 2 मतलब 90, 90 का तीन कुना, 270-theta, और यदि मैं इधर आउंगा, तो यह बनेगा 270-theta, इसका 270-theta 3rd quadrant है मतलब 10 का घर है और 270-theta 4th quadrant है मतलब cos का घर है क्योंकि रूलता है A, S, T, C All sin 10 cos चलिए तो देखते हैं पहला formula पढ़ेंगे sin 3 by 2 minus theta 3 by 2 minus theta फिर उसके बाद 10 3 by 2 minus theta फिर उसके बाद sign का हो गया cos 1 3 by 2 minus theta फिर 6 3 by 2 minus theta Yes बीटा Yes बीटा Sir, the screen is hand ओकी वेट बीटा फिर से एक बार करता हूं सही okay now it is fine Yes Sir Sign 3 pi by 2 minus theta, cos 3 pi by 2 minus theta, cos 3 pi by 2 minus theta and cot 3 pi by 2 minus theta देखो पेटा वाई एक्सेस चेंज हो रहा है मतलब टिग्नोमेट्रिक रेशो चेंज होगा चलिए बताइए मुझे साइन थ्री पाइब टू माइनस थीटा इस एकुल तो वाट माइनस कॉस्टीटा माइनस कॉस्टीटा वेरी गुड क्योंकि थर्ड क्वाडरेंट है तो के वल टैन पॉजिटिव होगा और कॉट पॉजटिव मेंकि सब निगरिटेव और साथ ही साथ साइन कटीट होगा कॉस्ट में कॉस्टी परवे टूमास्टी एकॉल तु मिनस साइनन accusation olharagit सब्सक्षपकी एक व향 एक द नख को ज को कि चुछ ऑद च2 क से QA3332 में सिटर विए लै धिए सेट का इसक का कॉंप्लीमेंट सेख होता है बिटा सेख 3 प्यवाइट 2 मैनस ठीटा मैं इस पॉच रहा हूं आप लोग को 3 प्यवाइट 2 प्लस ठीटा ठीक ना ऐसे ही पूच रहा हूं और आपको बताना है है कि 3 प्यवाइट 2 प्लस ठीटा में क्या बनेंगे टिग्नोमेटरिक रेशियो पिछले तो आपने बिल्कुल सही बताएं है इसको बताना है आपको एक सेकंड बिटा इसको नया पेज लिलू मैं इस इस 11.3 बिटा आपको बताना है नेक्स 3 प्यवाइट 2 प्लस ठीटा इन दिस फॉर्थ प्यवाइट 2 प्लस ठीटा ना ओके चली मैं पूस्ता जाता हूं साइन थ्री पाइट 2 प्लस ठीटा इसमें इकल तो हो मच है तो आइन थ्री प्लस ठीटा इकल रिकूर्थ फ्यूर्थ प्यूर्दे तो साइन चेंज हो जाएगा फ्यूर्द में साईन नेगेटिव आता है सो माइनस कॉस्ट थीटा कॉस्ट थीटा कॉस्ट का कॉस्ट अपने घर में क्या होगा फूर्थ क्वाडरेंट है कॉस्ट का घर ओके टेन थ्री पाबे टू प्लस थीटा बोलिए माइनस माइनस एक अधर देखा करो उधर से सहका रहा है इससे मतलब है जो इन्पुट में दिया उससे मतलब है रहे जो को सिक थीटा यु कितना बोला मैं वीटा मायनस सेकथ एक तर ना स Mitarbeiter प्लस थीटा एक तीटा एक तीटा एक तीटा बिल्कुल सही अब लास्ट पे दो बचे हैं एक बचा है 360 माइनस थीटा और एक बचा है 360 प्लस थीटा ओके 360 माइनस थीटा चलिए तो बताईए 360 को क्या लेखते हैं टू पाई माइनस थीटा एंड इसको लिखेंगे टू पाई प्लस थीटा तो चलिए बताईए पहला है साइन टू पाई माइनस थीटा एक उसटू हाउ मचँ साइन टू पाई माइनस थीटा एक चसांकि साइन अधि तीटा यदी साइन दीटा कॉस्ट थीटा को सर्थ नहीं होगा ताइन नहीं आएगा बच्चों 360 है X-axis है एक सेक्सेस में नो साइन चेंज तो कॉस्ट डू पाइं माइनस थीटा इस इकल्टू होगा कॉस्ट थीटा okay next 10 2 pi minus theta minus 10 T minus 10 theta 10 2 pi minus theta is equal to minus 10 T okay oh yeah sine theta okay then cosec pi minus theta minus cosec theta minus minus cosec theta will say and sec 2 pi minus theta sec theta or sec theta sec theta cot nahi hooga beta hai na and cot 2 pi minus theta minus cot theta minus cot theta minus cot theta okay cot hai beta ab last test 360 plus theta theta matlab first quarter first quadrant matlab all positive but out in 360 plus theta how much I'm trying to sign theta cos 360 plus cost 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 3630 चलो sign 3630 की value बताईए ओ सर आपने इतना सारा तो पढ़ाया ही नहीं ओके इतना सारा मैंने कहां पढ़ाया sign 3630 आप सर ने तो केवल एक चक्कर का पढ़ाया है कहां से 0 degree से ले करके 360 degree का ही पढ़ाया मैंने फिर इतनी बड़ी value कैसे पूछ रहा है माइक आफ कर लो अभी रिप्लाई करना तब उपन कर लेना माइक sign 3630 की value कोई बता सकता है पूरी class में जल्दी से बोलो sign 1 by 2 कितना बिटा sign 1 by 2 sign 1 by 2 कोई value नहीं होती है कोई होती नहीं value sign 1 by 2 sign 30 sign 30 sign 30 sign 50 sign 30 sign 50 sign 30 sign 30 sign 30 sign 30 हाँ बिल्कुल सही है अपकी value कैसे करेंगे देखिए बेटा ध्यान से sign 3630 मतलब की sign 360 के कितने चकर 10 चकर क्योंकि 360 के 10 चकर कितने हो जाएंगे 3600 डिगरी और 3600 के बाद इसमें क्या एड है 30 डिगरी एड है और अभी मैंने आपको बताया कि चकर लगाने का कोई फर्क नहीं पड़ता है sign 360 प्लस थीटा आपका थीटा ही आता था मतलब ये वाला part useless है तो कितना आएगा answer sign 30 answer कितना हो गया 1 by 2 note करिए 1 by root 2 45 होता तब आता 1 by root 2 है 1 by 2 ही बोला है आँ चक्चप सही बोले हो लिकुल 1 by 2 done चलो अक्षद चलिए लिका लिए 10 to 25 की वैल्यू 10 of 225 की वैल्यू बताओ अक्षद पढ़ा चुका हूँ 10 to 25 की वैल्यू निकालना सर्वन आएगी चलिए देखिए 10 to 25 कहां पर होगा 180 के आंगे होगा और 180 के आंगे कितने डिगरी 45 डिगरी सो यू कन राइट इट 10 180 प्लस 45 ओके 180 प्लस 45 मतलब थर्ड क्वाडरेंट है और 180 है मतलब नो चेंज 10 45 और साइन क्या लगेगा पॉजिटिव तो पॉजिटिव और 10 45 कितना होता है 1 करेक्ट आंसर 1 चलो अगला क्वेश्चन बताईए अगला क्वेश्चन है साइन साइन 780 डिगरी हां बताओ प्रियांशी प्रकृति आंसर साइन 720 डिगरी बुलो दोड़ा लॉजिक नहीं दोड़ा अबिटा बुलो बताई सर्थ नहीं प्रियांशी प्रकृति 5 सेकेंड्स बोलो बनेगा नहीं बनेगा 900 ओके बुलो अक्षाट बुलो अक्षाट अंदर रूट साइन रूट 3 बाइटू चली देखते हैं रूट 3 बाइटू वैल्यू बोल गई है ओके माइक आफ कर लीजे देखी कैसे करते हैं साइन सेवन एट्टी मतलब 360 का एक चक्कर 360 का दूसरा चकर तो 360 और 360 कितने हो गए बिटा हो गए कितने 720 अब 720 से कहां तक पहुंचता है साइस्टी तो साइस्टी में कितना सिक्स्टी यह सवान नो तो साइस्टी पहुंच जाएंगे आपको मैंने बताया था 360 जो होता है उमारना यूजलेस होता है तो इसको गायप कर दो इसको भी गायप कर दो काम का क्या मिला 60 सो अंसर साइन 60 डाट इस एकुल टूरू करने हैं आपको कहीं भी कितने भी डिगरी के आ जाएं आपको बहुत ज़्यादा डिवरी रहे हैवी डिगरी रहे समझ जाओ कि ये पक्के से आपको एंगल घुमा करके दिया गया है चलिए तो आईए अब आते हैं वर्कशीट पर एक चीज बहुत काम में आने हमारे चार क्वाडरेंट ओके तो में आल पॉजिटिव सेकेंड में साइन थीटा पॉजिटिव होता है और थर्ड में टैन थीटा पॉजिटिव होता है और पूर्थ में कॉस थीटा पॉजिटिव होता है आईए करते हैं सीधे एक्ससाइस की क्वेस्टिन्स ओके फाइंड दा अधर 5 tignometric values of cos x equal to minus 1 by 2 x lies in third quadrant बच्चो question को अच्छे से देख लिजे cos x की value minus 1 by 2 दी गई है और कह रहा है x lie कर रहा है किसमे third quadrant में चलिए तो x हमारे पास third quadrant में lie कर रहा है तो third quadrant कहा होता है ये होता है तो ये third quadrant में lie कर रहा है तो तरीके से हमारे पास जो दी गई है value किसकी यहाँ पे cos x equal to minus 1 by 2 cos x की value जो दी गई है minus 1 by 2 आपको दी गई है cos x equals to minus 1 by 2 अब आप जानते हैं कि cos equal to होता है base hypotenuse तो आपके पास 2 च्वाईस है minus वाला negative नीचे वाला positive और उपर वाला positive नीचे वाला नीचे वाला दो च्वाईस है या तो minus 1 upon 2 देखो और या 1 upon 2 देखो तो बच्चो hypotenuse तो कभी negative हो नहीं सकता है मतलब के से base ही होगा minus 1 तो base क्या दिख गया minus 1 और hypotenuse कितना दिख जाएगा 2 तो अब हमारे पास यह बन चुका है base है minus 1 और hypotenuse है कितना 2 चलिए पाइथागोरस theorem से यह निकाल लेते हैं तो पाइथागोरस theorem से आप perpendicular का square plus base का square equal to hypotenuse का square तो perpendicular square p square ले लिजे minus 1 का square कितना होगा 1 ही आएगा equal to 2 का square कितना हो जाएगा तो p square equal to कितना हो गया बच्चों 3 4 minus 1 तो p is equal to plus minus root 3 अब यहाँ पर दिमाग लगेगा आपको कि बताइए perpendicular बताइए क्या दें देखे ध्यान से third quadrant में perpendicular आपको क्या दिखाई दे रहा plus root 3 की minus root 3 minus root 3 बिल्कुल यही पहचानना था क्योंकि यह नीचे जा रहा है downward है मतलब perpendicular कितना होगा minus root 3 अब हमारा answer बिल्कुल तयार बैठा हुआ है पहला sin x equal to perpendicular upon hypotenuse minus root 3 by 2 cos x equal to base upon hypotenuse minus 1 by 2 10 theta is equal to perpendicular upon base perpendicular है minus root 3 और base कितना है minus का 1 cancel से cancel हो गया root 3 ना इसका कर दो तो cosec x equal to minus 2 by root 3 ok sec x equal to minus 2 by 1 and cot x equal to इसका उटा कर दो 1 upon root 3 बच्चो समझ में आया तो main चीज को इस चीज का sign पहचानना था कि plus root 3 यूज़ करोगे कि minus root 3 यूज़ करोगे तो quadrant देखकर कि हमको समझ में आ गया कि third quadrant में perpendicular भी negative होता है और base भी नहीं है तो यहाँ पर minus लेंगे screenshot लीजिए समझ में आया कि नहीं आया ये भी बताईए अगर अगर यहाँ पर आपको फर्स्ट क्वाडरेंट में एंगल थोड़ा न दिया गया है बिटा थार्ड क्वाडरेंट में दिया गया है तो सर्क वे सब्सक्राइब न भी सही है तो यह पहले सॉल्व करने को आता था तो ऐसे सॉल्व करना पड़ता था कि हम वैल्यू इसमें ले ले लें हैं जैसे वहां पर आप यह कहते जैसे आपका लॉजिक क्या कह रहा है आपका लॉजिक यह कह रहा है कि देखे सर्फ कॉप एक्स की वैल्यू है माइनस वन बाई टू है ना और थर्ड क्वाडरेंट में हैं बोलो हाया ना हाँ सर्फ हाँ इसका मतलब आप कह रहे है कि इस जो कॉस एक्स होगा सर वो थर्ड क्वाडरेंट के लिए होगा कॉस 180 प्लस 60 बोलो हाया ना क्योंकि 3rd quadrant के लिए cos 180 plus 60 इस तरह से जो आपका एंगल बना वो कितना बना 240 डिग्री यस और नो बिल्कुल सर अब आप निकाल लो साइन 240, cos 240, 10 240, cos 240, 6 240, 6 240, 4 240, समझ में आया यही कह रहा हूँ न बिल्कुल सर यही कह रहा हूँ मिनी यही है आपका तो आपने क्या कि आपने जो है पाइथागोरस ना लगा करके सीधे एंगल को पकड़ लिया मैंने बिल्कुल बेसिक तरीके से करा दिया कि आपका 3rd quadrant में है तो उपर वाला बन जाएगा अब पर पेंडिकुलर स्वरी बेस और नीचे वाला बन जाएगा हाइपोटेनस तो पर पेंडिकुलर फाइंड कर लो चलो डन क्लियर है जली अब एक काम करिये बच्चों जल्दी से देखिए क्वस्चन नंबर एक साइस टू में आप से कौन सा क्वस्चन नहीं बनेगा तो मैं बता दूँ आप लोग को अच्छे से देख लो आपके पास सीट है ओपन करके देखो कौन सा क्वस्चन नहीं बनेगा क्वस्चन नंबर सेवेंथ एट्थ नाइंथ बहुत अच्छे अच्छे क्वस्चन से यह देख लो अच्छे से अच्छे नों अच्छे में अट सुन्के अच्छत उत्याइव अच्छे इंधा उनका धर्ष म्लिझेंच ने इंगा आए क्व किष्च यह आइए कि दस्कारा निक्रमों अटमार्ऌम फजार्ष में अटर्टर्टर्ट॥ अटर्टर्ट के इस वाह आँए साइन थर्टी सेवन नहीं भाई कहा होता है मुझे खुद नहीं पता क्या होता है निकालना पड़ेगा बहुत तगड़े तरीके से कि मैंने कुछ मुट्रिक्स देखी दी तो सब्सक्राइब कि एंटी एक पेटेंट एंगल से थर्टी सेवन फिफ्टी दिमाने चितने क्वेशन तुम में देगा वो थर्टी से बना की देगा आता है तो यप याद करने थ्री भाई फाइव याद है तो अच्छी बात है वह साइन थर्टी सेवन फ्री बाई फाइव आज जैसे सब्सक्राइब चलिए क्वेशन नम्बर फाइब देखते हैं find the value of 5 trigonometric ratio if 10x equal to minus 5 by 12 x lies in second quadrant चलिए तो 10x equal to minus 5 by 12 है और x जो है second quadrant में lie करता है आपको value निकालनी है देखिए second quadrant हो रही है यहाँ पर हमने second quadrant में diagram बना लिया यह second quadrant का diagram है और यहाँ पर yes यह देखिए यह हमारे पास जो है यह angle x है ओके and 10x equals to कितना दिया गया हमाँ पास भीटा 10x equals to minus 5 by 12 ओके 10x equal to minus 5 by 12 तो जब भी हमारे पास आता है minus 5 by 12 तो देखो अब यहाँ पर theta नहीं लगेगा अक्षद भाई वो जो theta वाली trick है इस बार नहीं लगेगी 60 degree वाली क्योंकि 5 और किसी टेबल में आते ही नहीं है बोलो हाया ना हां सर इसमें तो वह वैसी करना पड़े जैसे आपने बुला तो यह बन गया पांच बेस हो गया तो यह बन गया पाइथागोरिय इंटरपलेट बच्पन से स्वाल करते आ रहे हैं पांच है एक है बारा है तो हाइपोडेनस कितना होगा बोलो 13 यस और नो इस सर रियांची प्रकृती किसने पूचा बिटा एक क्वेश्चन बोलो समझ में आया कि नहीं है यह सार यह साइन होगा कि नहीं होगा करके बताओं क्या यह सर पांच पहले सा रिया था कर लो कोस का इलता से कल यह जाए काल नो सल चुक्र Filipino पूरे बन जाएंगे तो इसको पूरे कर लिजेगा ठीक ना अब देखिए बच्चों अब है आपके पास में exercise exercise 23.3 तो आज आपको exercise 3.3 जितनी बन जाए अब कहोगे सर यह कैसे बनेगी अरे बेटा बहुत ही simple exercise है sin square pi by 6 तो अभी आप लोग ने ने हो ना तो आप लोग को degree आता है तो कुछ नहीं pi by 6 को degree में बदल लेना तो देखो pi by 6 को degree में बदलने क्या करोगे 180 upon pi का multiply pi से pi cancel किते degree 30 degree तो जो जो जोंसी वाले degree हो वहाँ पे value पूट कर देना तो यह बन जाएगा sin 30 sin 30 की value किती होती 1 by 2 यह cost 60 cost 60 की value 1 by 2 का square कर देना 1045 कितना होता 1 1 का square कर देना रख करके solve कर लोगे बोलो बन जाएंगे question की नहीं बन जाएंगे बन जाएंगे sir हाँ अब cost square 7 pi by 6 अब बोलोगे sir cost square 7 pi by 6 तो आपने बताया नहीं cost square अरे भाई यह cost square 7 pi by 6 की value निकाल लो लो cost 7 pi by 6 7 pi by 6 तो pi by 6 कितना होता है 30 degree और 30 का 7 कितना हुआ 210 मतलब यह है cost 210 cost 210 तो कैसे निकलेगा cost 180 plus 30 तो कौन सा quadrant है 180 plus 30 मतलब की 3rd quadrant में cost negative होता है minus sin चेह नहीं होगा minus cost 30 value किती आगई minus 2 मतलब इसकी value किती आएगी minus 2 ज़रह देख लो cost square 7 pi by 6 की value यह देखो minus 2 बैठी ही है तो minus 2 का square कर देना cost हाँ बेटा बोलू 5th question से identity लगना चालू हो गई है 5th question से identity लगना चालू हो रही है yes अब 5th question से identity लगना चालू हो रही है तो पहले जितने question इस exercise के बन रहे हैं आज कर लीजिए शाम वाली class में मैं आपको technometric identity पढ़ाऊंगा ठीक है yes sir तो साम वाली class पढ़ाऊंगा आज समय काफी हो गया आप लोग से लोग ठक चुके होंगे तो यहां को सर किते बजे साम को आज class लगाऊंगा मैं 8 बजे से लेके 10 बजे तक 8 से 9 9 से 10 और स्टिग्नोमेट्री के जितने portion बच्चे हुए हैं दोनों खतम हो जाएंगे आज रात को ठीक है कि यह सब्सक्राइब